बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल paper hacker में। मैं Suraj Raj और आज की वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र यहाँ देख सकते हैं कि bcom 2nd semester का जो पेपर होने वाला है, bcom 2nd semester का जिनका भी पेपर होने वाला है, उनके लिए हम E commerce का जो पेपर है, देखो E commerce का जो पेपर है इसमें क्या क्या आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन है 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाने वाले हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। कोई प्रॉब्लम है हम आपका हमेशा साथ देंगे। आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी इन सभी सब्जेक्टों की लाइव क्लास चलेंगे लाइव कोर्स के दौर पर, ठीक है। आप कोर्स को ज्वाइन करके हम आपको एक एप्लीकेशन प्रोवाइड कराएंगे। बहुत जल्दी एप्लीकेशन बन रहा है हमारा। उसके बाद में लगभग में बीस पच्चीस दिन में अगले मंथ में आपके क्या है सारे सब्जेक्ट स्टार्ट हो जाएंगे। आप थर्ड सेमेस्टर में आने वाले हैं तो थर्ड सेमेस्टर का क्लास पूरा ओपन हो जाएगा। आप आराम से ज्वाइन होकर वहां पढ़ सकते हैं। बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक पॉइंट को वहां मेंशन किया जाएगा। आपको कोई दिक्कत आ रही है किसी भी चीज में सोचने में समझने में तो वहां आप कमेंट कर पाएंगे, वहां अपने डाउट को क्लियर कर पाएंगे, ठीक है। सब कुछ सुविधाएं हम आपको प्रोवाइड कराएंगे सिर्फ paper hacker यूट्यूब चैनल के माध्यम के द्वारा। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए और दोस्तों को बता दीजिए, किसी भी क्लास में है, सबकी क्लास है और यूपी पुलिस की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसका भी बैच बहुत जल्दी स्टार्टिंग होने वाला है, ठीक है। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और दोस्तों को शेयर करना है। बाकी bcom बाय paper hacker भी चैनल है हमारा, वहां भी आप ज्वाइन हो जाइए। bsc बाय paper hacker आपका भाई बहन है, ba बाय paper hacker आपका भाई बहन है, तो उन्हें सबको बता दो कि वहां आपका ज्वाइन मतलब सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को और आराम से पढ़ें। बाकी टेलीग्राम पर जाकर आप फ्री में अपने नोट्सों को डाउनलोड कर सकते हैं, जो पढ़ने लायक नोट्स होते हैं, ठीक है। आप टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहां जाकर नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाइए तुरंत ज्वाइन होइए, सब्सक्राइब करिए वहां टेलीग्राम को, और वहां अपने लिंकों को देखकर ऊपर नीचे कर कर जो भी आपको जरूरतमंद है, जो भी सब्जेक्ट है उसको आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आराम से पढ़ना है, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये क्वेश्चन है इंटरनेट क्या होता है। पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, 2022 में आने वाला क्वेश्चन है कि इंटरनेट क्या है, ठीक है, और इससे प्राप्त होने वाली सुविधाएं, हमें कौन कौन सी सुविधाएं प्राप्त होती है इंटरनेट से। ये इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है बहुत ज्यादा, जो आपसे पूछा जाता है कि इंटरनेट क्या है, इससे प्राप्त होने वाली सुविधाओं के बारे में वर्णन करिए, ये क्वेश्चन बन जाता है। दूसरा क्वेश्चन है इंटरनेट क्या है, इंटरनेट के इतिहास को समझाते हुए, ठीक है, भारत के या फिर भारत में उनका विकास का वर्णन करना है कि इंटरनेट, पहली बात तो ये जो क्वेश्चन हमने ऊपर पढ़ा है इंटरनेट क्या है, वही आंसर यहां लिख देंगे इसमें यदि ये क्वेश्चन आ जाता है। लेकिन आपसे देखो यहां सुविधाओं के बारे में पूछना था, यहां हमसे पूछ रहा है इंटरनेट के इतिहास में समझाते हुए, मतलब इंटरनेट का इतिहास में यह हिस्ट्री में क्या इसका योगदान रहा है, उसका विकास कैसे कैसे हुआ है इंटरनेट का हमारे भारत के अंदर, वो आपको बताना है। यार कुछ खास नहीं है, इंट्रोडक्शन ऑफ इंटरनेट, मतलब इंटरनेट का आपको इंट्रोडक्शन बता देना है, कैसे इसका विकास हुआ, कहां से जन्म हुआ, वो चीजें आपको बिल्कुल बना बना के कर दोगे ना, काम हो जाएगा आपका।
इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट क्या है और व्यापार और शिक्षा में उपयोग के बारे में बताइए। बताओ, ये जो ऊपर वाला क्वेश्चन आपने वहां पढ़ा है वहीं इसका आंसर यही हो जाएगा, इतने का आंसर इंटरनेट क्या है। अब बात करने वाले हैं व्यापार और शिक्षा में उसका यूज। आप किस लिए ये इंटरनेट का यूज कर रहे हो, किस लिए कर रहे हो भैया? हमारी क्लास ले रहे हैं आप, यूट्यूब पे अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं, तो शिक्षा में आपका क्या उद्देश्य है भैया? बहुत उद्देश्य है इसका, आप बता देंगे। व्यापार में क्या उद्देश्य है यार, हम यहाँ ऑनलाइन घर बैठे फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट सबसे हम क्या कर सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं और घर बैठे हमें वो प्रोडक्ट मिल जाता है। व्यापार भी कर सकते हैं, अमेजॉन फ्लिपकार्ट का हम अपनी वस्तु को बेच सकते हैं। ये बहुत ज्यादा प्रॉफिट है। अब एक बार पढ़ेंगे सब कुछ याद हो जाएगा। इनकी हमने नोट्स बना के हमने अपने प्ले स्टोर पर डाल रखे हैं और हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम पर, ठीक है, वहां जाकर आपको ऊपर नीचे करके अपने सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट के नोट्सों को डाउनलोड कर सकते हैं, कर सकते हैं, आराम आराम से पढ़ सकते हैं। और कोर्स के लिए हम बहुत जल्दी ही अपना एप्लीकेशन लॉन्च करने वाले हैं, वहां आपको सारी क्लासें मिलेंगी, सारी सुविधाएं मिलेंगी, पीडीएफ मिलेगा, सब कुछ आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है E commerce क्या है, ठीक है, इसके आवश्यक अंग बताइए। तो E commerce है क्या, E commerce है क्या, उसके आवश्यक अंगों के बारे में आपको बता देना है, ठीक है। E commerce के बारे में, E commerce होता क्या है, उसके अंगों के बारे में कौन कौन से हैं। E commerce को आप कैसा अभिप्राय, मतलब E commerce की परिभाषा, आपको परिभाषा बता रही है। अभिप्राय का मतलब होता है परिभाषा, उनके विभिन्न प्रकार, E commerce के कितने प्रकार होते हैं। यार E commerce वेबसाइट देखिए, जैसे कि फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजॉन हो गया, E commerce वेबसाइट कहलाती है। तो यही E commerce का मतलब होता है हम क्या कर रहे हैं, आदान लेन लेन देन कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, वो E commerce के अंतर्गत आता है। E commerce और ई व्यवसाय क्या होता है, इन दोनों में आपसे अंतर पूछा गया है। और यह पूछा गया है साइबर क्रैक क्रैफ क्या होता है। देखो साइबर क्रैफ की बात करें, साइबर जो कफ कह सकते हैं, साइबर कफ होगा, ठीक है, C A F E. Cyber कफ क्या होता है, साइबर साइबर कफ क्या होता है, साइबर कफ के बारे में अच्छे तरीके से आपको याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि व्यापार से ग्राहक संबंधी, जैसे कि E commerce की प्रक्रिया को समझाइए। अब देखो मान लो E commerce एक हमारी वेबसाइट है जिसका नाम है अमेजॉन। क्या बेटा, एमा अमेजॉन, ठीक है, अमेजॉन, सॉरी अमेजॉन। तो अमेजॉन जो हमारी वेबसाइट है, ऐसे करके कह सकते हैं एमा अमेजॉन, जो हमारी अमेजॉन वेबसाइट है वो क्या करती है, देखो ग्राहक संबंधी व्यवसाय से हमने क्या किया, एक कोई सेलर है, सेलर ले लो, ये सेलर है, सेलर ने एक प्रोडक्ट डाला, मान लीजिए कोई भी चीज डाल सकता है, उसने एक बुक शॉप बुक डाल दी कि भैया ये E commerce की बुक है, उसे अमेजॉन पे डाल दिया, ठीक है।
ठीक है, अब क्या डाल दिया भाई, बुक डाल दिया। अब देखो क्या करा, जब उसने क्या डाला, बुक डाल दी सेल करने के लिए। अब क्या कहे, तुम क्या कहो ग्राहक, मान लो तुम क्या हो, ग्राहक हो। अब ग्राहक ने क्या किया, उसने सर्च किया अमेज़न पर और उसे वो बुक मिल गई। अब जब बुक मिल गई तो हमने आपने ऑर्डर कर दिया। ये जो इस सेलर और आप ग्राहक दोनों के बीच में जो संबंध है, बेचने वाले में और तुम में जो संबंध है, ठीक है, वो क्या कहलाएगा, उसकी प्रक्रिया के बारे में आपको पूरा बता देना है, वो भी E commerce के थ्रू, मतलब एक वेबसाइट के थ्रू क्या होता है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं बी टू सी। क्या बोलते हैं, बी टू सी। इस तरीके से पूछ सकता है बी टू सी क्या होता है ये बताइए, तो आप बिल्कुल कह सकते हैं व्यापार से ग्राहक संबंध जो होता है वो E commerce के थ्रू आपको बताना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, उपभोक्ता E commerce के व्यवसाय में जो ऑर्डर नियोजन तथा ऑर्डर सृजन, लागत अनुनाद, कीमत निर्धारण की भूमिका का वर्णन करो। अब देखो क्या है, अब ध्यान से देखो, E commerce वेबसाइट मैंने बताया अमेज़न वगैरह हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, मीशो हो गया, बहुत सारी हो गई। इसका ऑर्डर नियोजन मतलब कि ऑर्डर कैसे लगाया जाता है, ऑर्डर सृजन, लागत कैसे आती है, उसमें कीमत निर्धारण कैसे की जाती है, उसकी भूमिका का वर्णन करो। पूरा एक E commerce वेबसाइट के बारे में आपको बताया जा रहा है बहुत अच्छी तरीके से, कोई इशू नहीं है, उसके बारे में पूरा डिस्कस करा जा रहा है, तो बड़े आराम से उसको कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ई यात्रा या फिर ई पर्यटन आप क्या होता है, ई यात्रा क्या होती है, मतलब कि इंटरनेट यात्रा कह सकते हैं। मतलब बहुत सारे हमने ब्लॉग देखे होंगे, ठीक है, और उसमें यात्रा, घर बैठे लोग यात्रा कर लेते हैं कि भैया अब वो डालेंगे हरियाणा जाना है मुझे, या फिर हरिद्वार जाना है मुझे, पश्चिम बंगाल जाना है, तो लोगों ने ब्लॉग डाल रखे हैं कि पश्चिम बंगाल के स्टेशन ये है, यहाँ से यहाँ पहुंचेंगे, यहाँ से यहाँ पहुंचेंगे, तो वो क्या है, इंटरनेट यात्रा, तो ई यात्रा के नाम से भी जानी जाती है। उसके लाभ और हानि आप बता सकते हैं बड़े आराम से, बहुत एक बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑनलाइन बैंकिंग से आप क्या समझते हैं। आपने खुद ऑनलाइन बैंकिंग में सुना होगा। ऑनलाइन बैंकिंग का मतलब है कि हम घर बैठे अपने, अपने अकाउंट को किसको खात कितने पैसे देना है, किससे कितने पैसे लेना है, ऑनलाइन बैंकिंग की सुविधाएं प्रोवाइड होती हैं। और इससे महत्व क्या है, हमें महत्व यह है कि हमारा टाइम की बहुत ज्यादा बचत होती है, ठीक है। ये चीजें यहाँ आपको मेंशन करनी होगी बड़े आराम से। ई बैंकिंग के बारे में आप जानते होंगे, इंटरनेट बैंकिंग या फिर ऑनलाइन बैंकिंग। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है ई वित्त क्या होता है, ई फाइनेंस। फाइनेंस का मतलब होता है हमने कोई क्या किया, वित्त मतलब फाइनेंस, बीमा वगैरह कह सकते हैं, फाइनेंस करा लिया तो ई फाइनेंस, इंटरनेट फाइनेंस कह सकते हैं। वो चीजें आपको यहाँ मेंशन करनी है। इलेक्ट्रॉनिक अनुवाद, अब देखो यहाँ बोला गया है इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम क्या होता है। अब इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम का मतलब होता है जैसे कि फोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, गूगल पे हो गया, ये आप जानते होंगे।
अब इनसे हमने इंटरनेट पेमेंट हो गया, मतलब हम डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, अपने पेमेंट कर सकते हैं, किसी को पैसा अपने अकाउंट से कटवा सकते हैं, सही है। तो ये चीज इनके बारे में थोड़े से महत्व के बारे में आपको देख लेना है, क्या है, किस तरीके से काम करता है, आप एक बार याद करेंगे याद हो जाएगा, ठीक है। अपने बुक पर बस टिक लगाते रहिए, बहुत सरल क्वेश्चन आते हैं, कुछ खास नहीं आता, आपको डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आपके साथ हूं, ठीक है। और आपको जैसे ही हमारा लॉन्च हो कोर्स तुरंत आप ज्वाइन हो जाना वहां, ठीक है। हमारी एप्लीकेशन बन रही है, जैसे ही हमारा लॉन्च हो तुरंत ज्वाइन हो जाना। बहुत अच्छे तरीके से आप अच्छे नंबर से पास हो गए, हमारी गारंटी है आपकी, समझ लो। यहाँ कह रहा है व्यवसाय में, देखो कह रहा है व्यवसाय में व्यवसाय संबंधी E commerce की प्रक्रिया के बारे में बताना है। E commerce याद करना कि व्यवसाय से व्यापार, व्यवसाय संबंधी E commerce की प्रक्रिया को बताना है कि एक व्यवसाय आप कर रहे हैं उसके साथ में दूसरा व्यवसाय किस तरीके चलाएंगे, वो चीज आप देखना है। उसके बाद में है देखो इंटरनेट डाटा जो इंटरचेंज होता है, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज बोलते हैं, जिसे हम ईडीआई के नाम से भी जाना जाता है, इसके बारे में थोड़ी परिभाषा देख लेना, काम हो जाएगा इसका, बात खत्म। और देखो यहाँ साइबर क्रैक ये मैंने ऊपर बता चुका हूँ, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। ईमेल तो आप सभी को पता होगा, ईमेल जीमेल आप जानते हैं। डोमेन क्या होता है, जैसे कि मैंने हमारी वेबसाइट है W W W dot paper hacker dot in, जो आप देख रहे हैं ना डॉट इन, जो ये डोमेन, डोमेन है हमें मिला है, डोमेन, सब डोमेन जिसे बोलते हैं, तो डोमेन के बारे में आप जानते हैं बड़े आराम से। Dot in, dot com, dot net, dot online होता है ना, बहुत सारी वेबसाइटें हमने देखी होंगी। डब्ल्यू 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 सरकारी डॉट कॉम, डॉट कॉम जो है वो डोमेन कहलाता है, ठीक है, ये आपको देखना है। सर्च इंजन का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लो ये एक वेबसाइट खुली हुई है और मैंने क्या कर दिया, कंट्रोल एफ दबा दिया, तो यहाँ सर्च बार खुल जाएगा। जैसे कि सर्च बार मान लो, ये मान लो, ये देखो सर्च बार खुल गया, मैं थोड़ा दिखा देता हूँ, ये देखिए ये सर्च बार खुल गया, यहाँ मैं कुछ भी सर्च कर सकता हूँ। एनीवे करा मैंने, देखो ये लिखा गया, देखो लिख रहा है साफ साफ, ये देखो लिख रहा है, तो ये सर्च बार कहलाता है, समझ रहे हैं ना, ये सर्च बार कहलाता है। तो सर्च बार क्या, सर्च इंजन से बोलते हैं, मतलब कोई भी चीज कहीं भी पड़ी है प्रोफाइल में तो सर्च से वो खुलेगा। जैसे हम अपने कॉन्टेक्ट नंबर निकालते हैं, तो हम कॉन्टेक्ट निकालते हैं तो उसको टच करेंगे और वहां पर सर्च कर देते हैं, भाई इस नाम का व्यक्ति जो भी है वो निकल के आ जाए बाहर, तो वो सर्च इंजन के थ्रू आता है, ठीक है, याद रखना। यहाँ है, यहाँ कह रहा है वर्ल्ड, देखो यहाँ बोल रहा है कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है। वर्ल्ड वाइड वेब को अच्छी तरीके से याद करना मोस्ट इंपोर्टेंट करना है। आईबी एड्रेस क्या होता है, sorry IP address, IP address का मतलब होता है जैसे कि हम इंटरनेट चलाते हैं, वाईफाई कनेक्ट करते हैं, तो वहां आईपी एड्रेस की मान्यता होती है। यदि आईपी एड्रेस गलत होगा तो वो क्या हुआ, वो नेट स्पीड भी कम आएगी और वो इंटरनेट कनेक्ट नहीं होगा, ये चीजें। वेब ब्राउजर तो आप जानते ही हैं, जैसे कि हम क्रोम हो गया। वेब ब्राउजर का मतलब, वेब ब्राउजर का मतलब होता है बेटा, जैसे कि हमने जो चीज हम कुछ सर्च करते हैं, जैसे गूगल है, गूगल क्या है, कोई भी वेबसाइट को हम वहां डालेंगे तुरंत बता देगा कि वेबसाइट ये है भैया, तुम जाओ इस वेबसाइट पे। तो वेब मतलब होता है वेबसाइट और ब्राउजर का मतलब होता है उसको सर्च करने वाला, ठीक है, उस पर प्राप्त करने वाला, ये चीजें आपको देखना है। डेबिट कार्ड आप जानते होंगे, डेबिट कार्ड आजकल जितने भी रुपया कार्ड हैं डेबिट कार्ड ही कहलाते हैं, ठीक है। एक क्रेडिट कार्ड होता है, डेबिट कार्ड होता है, ठीक है।
ये चीज आपको देखना है। और उसके बाद में आपको देखना है, ये है देखो, ये सब आप बड़े आराम से पढ़ सकते हैं। डेबिट कार्ड क्या है, ये डिजिटल प्रमाण पत्र। डिजिटल प्रमाण पत्र का मतलब क्या होता है, हमने इंटरनेट के थ्रू कोई भी प्रमाण पत्र प्राप्त किया, कोई भी हमने क्या किया, एक सर्टिफिकेट तैयार किया, ठीक है, वो डिजिटल कहलाएगा। तो डिजिटल कहलाएगा उसके बारे में जानते हैं। जैसे मैंने अभी आपको बताया था, आ, क्या बताया था, बी टू सी क्या होता है, मतलब कि व्यवसाय और ग्राहक में संबंध, यही बोला गया है बी टू बी। ये क्या होता है, ग्राहक, देखो सॉरी, व्यवसाय और व्यवसाय में संबंध क्या कहलाता है, बी टू बी कहलाता है, ठीक है। यूआरएल तो आप जानते होंगे, जैसे कि मैंने एक यूआरएल सर्च किया W W W paper hacker dot in, उसको कॉपी करके किसी को भेज कर दिया, सेंड कर दिया, और उसको पहले आ गया एच टी टी पी ठीक है, लिख के, तो वो क्या है, ये यूआरएल कहलाएगा, ठीक है। और यहां देखो जी टू बी, ये आप एक बार सर्च कर लेना अपने बुक में, नोट्स में, गेस्ट पेपर में देख लेना, अच्छे तरीके से पढ़ के चले जाना, यही क्वेश्चन आएंगे, इससे ज्यादा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है, सारे के सारे क्वेश्चन बना बना के कर सकते हो। ये एक बेसिक जानकारी है जो आपको सबको पता होती है आजकल के जमाने में, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर बता देना, और देखो दोस्तों को शेयर जरूर करना है। और आपका भाई बहन high school, inter, BA, BSc, BCom, MMSc, MCom कुछ एनीवे कर रहा है, ये कंपटीशन की तैयारी करना चाहता है, तो हमें बता दो कि paper hacker से ही पढ़ाई करें, बेहतरीन बनना है, अच्छा करना है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.